आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ यह कोशन यहाँ पे बोल रहा है हमारे को The Exoskeleton originated from Example में दिया हुआ है Feathers Nail Hawn and Hoops यहाँ पे बताना है हमारे को इनकी Tissue Range पे देखो सबसे पहले अगर यहाँ पे इस कोशन की हम बात करें जो है Exoskeleton के बारे में और जैसे के हमने हमारी पहले की वीडियो में बात करी है यह शू करता है S का External Part Body का and that the region हम बोल सकते हैं इसे External Exoskeleton Region भी या फिर हम बोल सकते हैं से External Skeleton System जो support करता है और एक तरीके से protection का काम करता है animal की body को लेते वे अब support या फिर हम protection की बात करें animal की body में तो इनका जो role होता है वो भी हम बोल सकते हैं different होता है इस तरीके से यह contrast show करता है और यह help करता है exoskeleton को जो contain करते हैं muscle scars को लेते वे muscle scars के अगर यहाँ पर बात करी जारी है तो हम बोलेंगे जो marks responsible होते हैं muscles के attachment के लिए और यह attachment जो होता है exoskeleton ही perform करता है और इसकी जगर tissue range की हम बात करें तो यह जो tissue range यहाँ पर form होती है उसे हम बोलेंगे epithelium tissue एक तरीके से हम बोल सकते हैं epithelium tissue का ही एक important role होता है और function होता है जहाँ पर यह exoskeleton form करता है और जैसे कि हमने हमारी पहले की videos में बात करी थी about the epithelium tissue की यह एक different tissue ranges है जो body surfaces पे भी in fact हम बोल सकते हैं to the internal organs पे भी एक important role perform करती है जो lining पे हम बोल सकते है inner surfaces पे और उनकी cavities पे और internal organs पे इनर रोल perform करेगी तो option second होगा इस question का correct answer classics to 12 से लेके need IIT GE means और advanced के level तक 10 million से जादा students का भरोसा आज जी डाउनलोड करे doubtnet आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 पर